कि नवस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल करन सलुशन 2.8 में आपका स्वागत है तेखिए इसकी पर आपकी प्रस्न आ रहा होगा पढ़िए और वीडियो रोग करके लगाए इसको प्रस्न पहला प्रस्न है चार अंकों की नियुनतम वह संख्या कौन सी नियुनतम संख्या जोड़ी जाए ताकि 89 से पूर्टया विभाज हो तीके चार अंकों की नियुनतम यानि छोटी सी छोटी संख्या कह रहा है और 89 से पूर्टया विभाजत की बात कर रहा है तो इसको भाग करते हैं तो 89 एक कम 89 दस से एक 9 जाएंगे कितना बचेगा एक यहां 9 से 8 जाएंगे कितना बचेगा एक फिर 0 उतार लेते हैं फिर एक अन्ना पर काटते हैं तो यहां पर कितना बचा एक और यहां पर कितना बचा दो अब देखिए बात छोटी सी छोटी कर रहा है तो क्या करेंगे इ प्रस्न नंबर दो देखे राम अपनी आई का एक बटा तीन भाग रहने पर एक बटा आठ भाग कपड़े पर तथा दस प्रसाद दान पर खर्च करता है यदि उसके पास 318 रुपए बचते हैं तो उसकी आई ग्याद करें देखे, मान लेते हैं उसकी आई जो थी वो एक्स रुपए थी कितने रुपए थी? एक्स रुपए थी सबसे पहले क्या करता है एक बटा तीन भाग रहने पर यानि एक्स का एक बटा तीन भाग प्लस हो गया फिर एक बटा आठ भाग कपड़े पर खर्च करता है एक्स बटा आठ भाग प्लस प्लस एक्स का एक बटा दस भाग इतना खर्च करता है और 318 रुपए ही बचा लेता है अब इस साच्वेशन को आप साल्व करिए आपका अंसर आ जाएगा देखिए यहाँ पर इनका LCM कितना आता है इनका LCM आता है 120 120 LCM आप लोग जानते हैं निकालने के लिए तीन चक्कु बारा यानी 40 X प्लस 15 अठी 120 15 X प्लस 12 दुसाम 120 12 X पराबर 318 X से ही माइनस करना आपको है ये चीज अब दिखिए यहाँ पर 120 X ये हो गए अब इनको जोडते हैं जोड़िये तो कितना बनेगा यहाँ पर इनका योग बनेगा सरसट X सरसट X बटे 120 120 बराबर 318 सरसट से 120 से 10 10 से 7 जाएं कितना बचेगा 3 और यहाँ पर बच्चा 11 11 से 6 जाएं कितना बचेगा 5 तिरिपन X बराबर 120 गुणे 318 एक्स बराबर 120 गुणे 318 बटे 53 तीन च्छाक 18 पांच चक्का 30 और एक 31 यानि 53 चक्का 318 तीन च्छाक 18 बार चंग 72 और चेगा जीरो एक साथ सो बीस रुपए उसकी आयए थी थोड़ा कल्कुलेशन करने का फास तरीका है एक बार फिर समझाते हैं तीन च्छाक 18 हसिर लगा एक पांच चक्का 30 एक 31 यानि 53 चक्का 308 तो उसकी जो मासिक आय थी वह साथ सो बीस रुपए थी आपसा नंबर डी बिलकुल सहीं अंसर होगा नंबर 3 देख़े निकर्टा मान बताना है देखे निकर्टा मान के लिए क्या करेंगे Start template जो पांच से जैसे यहां पर लिखा है एक Pॉइंट पांच तो इसका आर्त क्या हुआ 2 लिखा है अगर कहीं पर लिखा है कहीं पर लिखा है 2.3 तो उसका मतलब क्या लिखा है दो लिखा है अगर पांच है तो आप तीन मानिए चार है तो इधर का मानिए तो यहां पर देखिए दो पॉइंट जीरो पांच लिखा है इसका मतलब लिखा है दो अब देखिए यहां पर गुणा करना है तो यहां पर कितना लिखा है एक पॉइंट जीरो इसका मतलब लिखा है एक और गुणे यहाँ पर लिखा है दो पॉइंट निनानबे यानि लिखा है ती अब जोड़ लेजिए दो और तीन एक कम तीन तीन दो कितना हुआ पांच तो अफसर नमबर कौन सा सही होगा अफसर नमबर ए बिलकुल सही आंसर ह होगा परस नमबर चार देखिए वह निवनुतम संख्या बताईए जिसमें यदि छे घटा दिया जाए तो वह संख्या इकिस अठाइश चातिस और अर्टालिस से पूंगता विभाजी दसा में आ जाए देखिए 21 कामा 28 कामा 36 कामा अर्टालिस निवनुतम संख्या निवन निमटम का मतलब होता है लगुतम और निमटम का मतलब होता है अलसियम तो इनका लकाने के लिए आपको तरीका पता और पंत पता 21 आएगा और 7, 9 और 3 पर काटिए अब 3 से काट देए 3 सत्य 21 और 7 उसी पर कारता देए 3, 3, 9, 3 एकरना 3 अब 3 से काटिए 7 उसी पर कारता आए 3 एकम 3 और 3 एकम 3 साथ एकम 7 अब देखिए 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16 16 यहाँ पर लिखते हैं फिर 3 तिया 9 गुणे 7 16 नावा 144 गुणे 7 7 4 गठाइस और 7 4 गठाइस और 2 30 साथ एकरना 7 और 3 साथ एकम 7 और 3 दस साथ दस अब बात आती यहाँ पर है कि 6 सेस बचता था तो यहाँ पर 6 जोड़ देते हैं जो सेस बचता है उसे जोड़ते हैं तो 8 6 14 और 10 तो 10 100 यहीं 1014 वा संख्या होगी आपसान नमबर आपका भी बिल्कुल सही आसर होगा लाँटा संख्या पांच देखे 4,50,779 डेसी लीटर को किलो लीटर के मान होगा देखे क्या करते हैं लीटर में अगर लीटर में हो तो क्या करते हैं 10 से भाग करेंगे हेक्टो लीटर हो तो क्या करेंगे एक हजार से अगर यही माल किलो लीटर में बदलना है किलो मीटर में या लीटर में बदलना है काहीं बदलना है लीटर में दलना है तो दस हजार से भाग करते हैं दस हजार से भाग करते हैं अब देखिए यहां पर क्या करना है आपको यहाँ पर जो संख्या दी है पैंतालिस आठ साथ छे नौ इसे हम दस हजार से भाग करेंगे तो यहाँ पर चार स्थान बाद पॉइंट लगाते हैं चार स्थान बाद तो कौन सा अफसन सही होगा अफसन नमबर यह बिल्कुल सही असर होगा परस नमबर छे देखे अठारा के गुणन खंडों की कुल कितनी संख्या है देखे अठारा के कुल गुणन खंडों की संख्या पूछ रहा है तो यहाँ सबसे पहले देखे दो से कर जाता है दो नाम अठारा फिर तीन से कर जाता है 3, 6, 18, 4 से तो करता, नहीं 5 से भी नहीं करता, 6 से कर जाता है, 6, 3, 18, फिर 9 से भी कर जाता है, 9 दूनी 18, और फिर 18 से ही कटेगा, 18 से 18, 18, 18, 18, 18, तो 1, 2, 3, 4, 5, और 5, एक से तो सभी करते हैं, एक से यह बिल्कुल सही होगा, प्रस नमबर 7 देखिये, लिखा है, निकटा मान बताना है, 6, 93, गुणे, 0.00, 0.03, निकटा मान बताना है, देखिये, यहां पर यह क्या होगा? 93 लिखा यहां पर है तो 0.1 हो जाएगा 0.1 यहां पर 7 होगा यहां पर 0.1 होगा तो 7 एक कम 7 एक इस थानवाद कि द्विश्य से 20 परसद अधिक हो तो B की आई, A की आई से कितने परसद है तो देखिये यहां पर E की आई B की आई से 25 परसद बोलगा थे तो यहां पर 20 लिखते हैं और अधिक करता है तो इसमें क्या करते हैं पच्चीस सो में जोड़ देते हैं और प्रसत के लिए क्या करते हैं गुणे सो पचीस पंचे एक सो पचीस पांच दूनी दस कितने प्रसत दिवाई है बीस प्रसत जो है अधिक है अपसन नंबर यह बिल्कुल सही होगा प्रसन नंबर नौ देखिए किसी घरेलू सामगरी की दरों में 20 प्रसत ब्रद्धी हो जाने से इस सामगरी की खपत कितने प्रसत कम करनी होगी इसे खर्च ना बढ़े देखिए वही प्रसना है 20 प्रसत की हुई तो यहाँ पर बीस सो में जोड़ते हैं प्रसत के लिए क्या क सही दो बटा तीन प्रस्ट अपसर नमबर सी विल्कुल सही होगा प्रस्ट नमबर दर देखे राम ने एक पुरानी मोटर साइकल पंद्रा हजार रुपए की खरीदी और इसे मरम्मत के लिए दो हजार पांचो खर्च कर दिये तब उसने सोला हजार रुपए में बेच दिया उसका हान प्रस्ट देखे उसने जो है पंद्रा हजार रुपए की मोटर साइकल खरीदी फिर दो हजार पांचो रुपए वो बंदा जो है उसकी मरम्मत में लगा दिये तो सत्रा हजार पांसो रुपे की उसे पड़ी लेकिन उसने सोला हजार रुपे की बेच दी तो से घाटा कितना हुआ 1500 रुपे का अब प्रसत हान के लिए क्या होता है हान गोडें साव बटे क्रेमुल बटे क्रेमुल कितना था उसका हान तो उसकी पंद्रा सो रुपए यानि 1500 प्रस्थ के लिए 100 हान कितने होई सब 15500 रुपए कि दो जीरो से दो जीरो केंसिल पचीश चक्कू 100 पचीश चक्कू 100 और 25 सती 175 पंद्रा चक्कू 60 पंद्रा चकू 60 और बटे 7 अब दिखें बटे साथ अठी 56 साथ अठी 56 कितना बचा है चार तो आठ सही चार बटा साथ प्रस्थ की उसे क्या होई हाँ आप्शन नंबर दी बिल्कुल सही अंसर हो प्रस्थ नंबर गया देखिए एक फल वाला दस रुपए की ग्यारा नंगरियां नारंगयां खरिता है तथा उन्हें ग्यारा रुपए की दस के भाव बेचता है उसका प्रस्थ लाब क्या है देखिए यहां पर लिखिए वस्त यहां पर लिखिए रुपए दस की जो है ग्यारा खरिता है फिर ग्यारा की दस के भाव बेचता है इसका इसका गुणा करिए ग्यारा ग्यारा कितने होती है एक सो एकिस दस दुसा 21 परफेट अगर परफेट में आता है तो मैंस में आता है तो ल estrut येनि हान, तो 21 परफेट का परफेट हो आप्षान नंबर भी बिल्कुल सही अंसर हो, परस नंबर बारा देखिये कोई धन पांच वर्सों में दो गुना हो जाता है, बताइए कि वह कितने वर्सों में तीन गुणा हो जाएगा कोई धन पांच वर्सों में दो गुणा हमें निकालना है तीन गुणा तो एक घटा के जो दो गुणा दिया है उसी से भी एक घटा देते हैं जो समय दिया है उसे हम गुणा कर देते हैं तो पांच दूनी दस वर्स तो जो तीन गुणा होने में जो समय लगेगा वो दस वर्स लगेगा अपसन नंबर एक बिलकुल सही अंसर होगा प्रस नंबर त्यारा देखिए छे पुरुस या नौ महिलाएं एक खेत को चौदा दिन में काट सकते हैं उसी खेत को दो पुरुस और चार महिलाएं कितने दिन में काटेंगी देखिए हमें महिलाओं की संख्या पहले से निकालनी है किस प्रकार से निकालते हैं महिलाएं बराबर यहां प गटे पूरुस के और गुणे पूरुस यह फर्मूला इसका होता है कि अहीं अब देखें क्या करते हैं महिलां की संख्या में कितनी है नव पूर्सों की संख्या क्या है पहले लाइन में छे अब दूसरी माल यहां मेह कितने अब नीचे की लाइन बढके चार महला है तो conduit लिखेंगे एफशा नमबर बीस यहां बन गल्सर。 प्रस्त नंबर 14 देखिए 36 किलो मेटर पतगंटा की चाल से चलती हुई 125 मिटर लंबीक रेल गारी उसी दिशा में 6 किलो मेटर पतगंटा की चाल से चल रहे एक मनुस्य को पार करती है बताएए उसे पार करने में गाडी को कितना समय लगेगा देखे 36 km है 36 km एक गाड़ी जा रहे है इधर को इधर को एक गाड़ी जा रही है इसी दिसा में एक मनुस्य जा रहा है ये गाड़ी हो गई आपकी और ये मनुस्य हो गया इसकी चाल है 6 km और ये है 36 km जब एक ही दिसा में जाते हैं तो क्या करते हैं चाल उनकी घट जाती है त तो 445 की 30 km अब इसे किलोमीटर प्रत घंटा है तो इसे क्या करेंगी हम मीटर प्रते सेकेंड में बदल लेंगे 6,3,18 6,5,30 और 25 बटे 3 मीटर प्रते सेकेंड अब पूरी जो दूरी है वो गाड़ी की ही दूरी होगी मनुसरी की कोई दूरी नहीं होती है तो 125 समय पूछता है, समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे 4, 125 बटे 25 बटे 3, ये उधर गुणा कर देगा, तो 125 गुणे 3 बटे 25, 25 पंचे 125 पाच तिया 15 सिकेंड लगेंगे, मनुस्य को पार करने में जो समय लगेगा, वो 15 सिकेंड लगेगा, आपसन नंबर भी बिल्कु करना है, सबसे पहले हम छोटा सालब करते हैं, देखिए, यहाँ पर माइनस के 5 है, यहाँ पर माइनस के 2 हैं, इसे सालब करते हैं, तो सबसे पहले देखिए, यहाँ पर कहले हैं, माइनस 2 और माइनस 5, छोटा हाल करते हैं, तो यहाँ पर होगा, माइनस 7 प्लस 6 और 2, माइ माइनस सपल एक बक साओ शलिभार कोई का प्लादर्म आता है यहां पर पांच सब किया करना माइनस क्यों हैं यहां पर बचेगा माइनस से हो जाएगा यहां पर क्या आएगा माइनस का दो लेकिन यहां माइनस पहले से लगा है तो माइनस माइनस क्या होगा प्लस दो और तीन तो आंसर आपका आएगा पांच आपसर नंबर डी बिल्कुल सही अंसर होगा नंबर इस नमबर के दोल्ब अबश्क नमबर सोलह देखिए दोसों पचातर मीटर लंबी रेल-गाडी 35 कलो मीटर पृटे घंटा की चाल से चल रही है था बिपरीत दिसा से दोसों 25 मीटर लंबी रहिए पत्प मीटर प्षील कि चाल से आ रही है दोनों एक दुसरे को को पार करने में लगा समय देखे रेल गाड़ी चाहे विप्रीग दिसा में हूं या आमने सामने हूं उनके लंबाईयां हमेशा जुड़ना है दो सो पचहत्तर और दो सो पचीस आप पहले जोड लीजिए पांच पांच दस साथ तू साथ दो नौ एक दस दो दो चार पांसो मीटर जो दूरी बनेगी आपकी वह पांसो मीटर की बनेगी लेकिन विप्रीग दिसा में आ रही हैं तो इनकी क्या होगी चाले जुड़ जाएंगी तो 35 प्लस 25 जुड़िए पांच पांच दस तीन दो पांच और छे साथ किलो मिटर की जो स्पीड होगी वह उसाथ किलो म समय निकालना है समय बराबर क्या होता है दूरी बटे दूरी बटे चाल दूरी कतीनी है पांसों मेटर की और समय हैं पचास ये 3 उधर गुणा करेगा तो तो पांच कम पांच और एक जूरो से एक जूरो कैंसिल 2020 पाम कम लोग कोई है मर आप 30 सिकेंड का लगएगा अपसन नमबर फै UCowo δια स्थार अश्वाम है इस इसका परिमाप और आयत्यकार मैदान के परिमाप यह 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 mane ת santé मैदा कि चौड़ाई छे मीटर है तो आयताकार का बिकर्ण बताए तो आयताकर का बिकर्ण बताए यह कहता है जिसे यह वरगाकार है इसकी भुजा साथ मीटर है यह आयताकार है इसकी भुजा एक साथ छे मीटर दे रखी है छे मीटर दे रखी है तो इसका परिमाप और इसका परिमा यहां परिमाब होता है टो वर्क का परिमाब बराबर होता है चार गोने भुझा तो सात गोने चार बराबर 28 मीटर तो आयत का भी परिमाप हुआ आयताकार मैदान का जो परिमाप हुआ वो भी 28 मीटर हुआ लेकिन हमें दूसरी भुजा पता करने हुगी इसमें तो दूसरी भुजा पता करने के लिए आयत का परिमाप होता क्या है आयत का परिमाब बराबर दो लंबाई प्लस चोड़ाई तो यहाँ पर 28 लिखते हैं और यहाँ पर 2 और लंबाई दी नहीं इसकी है तो X माल लेते हैं एक दी भुजा है 6 तो 14 दूनी 28 बराबर X प्लस 6 पच्छांतर कर लेते हैं 14 से 6 जाएंगे 14 से 6 जाएंगे X बराबर कितना पचेगा 8 तो जो लंबाई आई वो आई इसकी 8 मिटर और चोड़ाई जो दी है वो दी इसकी है 6 मिटर बिकरण बराबर क्या होता है आयत का बिकरण आयत का बिकरण बराबर होता है लंबाई स्क्वाईर प्लस चोड़ाई काई स्कॉयर और अंडर रूट यानि 8 काई स्कॉयर प्लस 6 काई स्कॉयर बराबर 8 ठाई 64 चचरंग 36 रूट बराबर 100 यानि अंडर रूट 100 और 10 मीटर तो विक्रण की जो लंबाई होगी वो 10 मीटर की होगी अप्सन नंबर एवल को सही आंसाथ प्रस नंबर 19 देखे धात के बने 12 सेंटीमेटर भुजा वाले घन को पिगला कर ती छोटे छोटे घन बनाया जाते हैं यह दिन में दो घनों की भुजाएं 6 सेंटीमेटर 8 सेंटीमेटर होगी तो तीसरे घन की भुजाओं की लंबाई क्या है देखे घन का जो आयतन होता है ऊट गहन का अचाय बराबर भुजा क्यूब का होता है देखिए यह बढ़ा सा घन है इतना बड़ा सा घन है उसमें से 3 छोटे छोटे घन बना जाते हैं जिनकी मआ दू की दी है तीसरे आफ अप Breakingले है जो बड़ा घन है उसका क्या है बारा बारा संटिमीटर है तो बारा का हम क्यूब करेंगे इसमें से इन दो छोटे घनों को जिसकी भुजा है आठ और एक की भुजा है छे इसको निकालना है तीसरे की मालेते हैं एक्स 12 का आप क्यूब करेंगे तो क्या होगा 1728 आठ का जो क्यूब करते हैं तो क्या होता है 512 छे का होता है 216 अब इसमें से प्लस एक्स ये आप जोड लीजिए इसको आपको जोडना है ये जो जोडते हैं तो इनका जो जोड आएगा 6 और 2 8 और 1 2 1 और 1 2 5 2 7 17 28 से इसको मैनस करते हैं X बराबर तो आता है 0 फिर 0 फिर 0 1000 तो X का Q करते हैं X जो Q इहाँ है ये Q जो है इस पर चढ़ा देते हैं तो क्या आएगा 10 जो दूसरे की भुजा आएगी वो आएगी 10 प्रस नम्बर इसमें कौन सा सही होगा ? अप्रस नम्बर 20 देखे 10 मिटर लंबी 40 सेंटीमिटर मोटी और 10 मीटर उची दीवार बनाने के लिए 25 सेंटीमिटर लंबी 5 सेंटीमिटर चौड़ी तथा 5 सेंटीमिटर मोटी कितनी ईटें लगेंगी ? देखिए आपको इंटों की संख्या पता करने आए इंटों की संख्या बराबर दीवार का आयतन बटे एक इंट का आयतन दीवार कैसी होती है लंबाई चोड़ाई गर उचाई दिये तो घनाकार होती है घनाकार की लंबाई क्या होती है लंबाई गुणे चोड़ाई गुण करने के लिए 100 से गुणा फिर दिया है 40 सेंटी मीटर इसको वैसे रखेंगे फिर दिया है 10 मीटर इसको भी हम क्या करेंगे 100 से गुणा करेंगे अब बटे में 25 गुणे 5 गुणे 5 25 गुणे 10 और पांच दूनी 10 चार दूनी आठ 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 दूनी चार दूनी आठ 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 दूनी सोला चकुछ 64 और तीन जीरो तो इंटों की जो संख्या होगी वह 24,000 होगी आपसर नंबर 64,000 आपसर नंबर एस ही है दोस्तों हमारे एक मित्र हैं उनका एक परिछा के नाम स आप है जो प्ले स्टोर में जाएगा और डाउनलोड कर लिजेगा उसमें आपको 1000 से अधिक आपको टेस्ट मिलेंगे मैत के भी हैं रिजिनिंग के भी हैं और हिंदी के हैं और 20 सेट हैं जो आपको बहुत पर इच्छा में कामियाब करेंगे देखे और इसका लिंक भी डि लगे या किसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो हमें कमेट बॉक्स में बताइए कॉल करें हम आपकी कॉल करते हैं और आपके जो भी सिकवा या किसी प्रकार का सुझाव देना चाहते हैं तो जरूर देजे धन्यवाद दोस्तों